नमस्कार, cnews Bharat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। जिस राज्य में विधान परिषद मौजूद है, वहां के कुछ मुख्यमंत्री उच्च सदन के ही सदस्य होना पसंद करते रहे हैं। 2022 में योगी आदित्यनाथ के चुनाव लड़ने की खबर पर सन 1971 के उत्तर प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री Tribhuvan Narain Singh की याद आ गई। देश की राजनीति में माना जाता है कि उपचुनाव के नतीजे सत्ताधारी पार्टी के पक्ष में ही आते हैं, खासतौर से जब कोई सीएम खुद उपचुनाव लड़ रहा हो, तब तो उस चुनाव के परिणाम के बारे में शायद ही किसी को किसी तरह का अंदेशा रहता होगा। लेकिन अगर अब ऐसा होता है तो जान लीजिए कि जरूरी नहीं है कि पहले भी ऐसा होता होगा, क्योंकि 1971 में गोरखपुर के मानीराम विधानसभा उपचुनाव में इस सोच के इतर ऐसा नतीजा निकला जिसने भारतीय राजनीति की दिशा बदल कर ही रख दी। जी हां, बात यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री Tribhuvan Narain Singh की, जो वाराणसी के रहने वाले थे। नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारी खास सीरीज किस्सा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रियों का। आज के इस एपिसोड में हम आपको बताएंगे यूपी के छठे सीएम की, जो थे Tribhuvan Narain Singh. इनकी कहानी शुरू होती है वाराणसी से। इनका जन्म 8 अगस्त 1904 को हुआ। उन्होंने पहली बार 1952 में चंदौली से लोकसभा का चुनाव लड़ा था। 1957 के चुनाव में उन्होंने इस सीट से दिग्गज समाजवादी नेता राम मनोहर लोहिया को हराया था। 60 के दशक में वो केंद्र सरकार में उद्योग और फिर लौह और इस्पात मंत्री रहे। दरअसल यूपी में साल 1969 के विधानसभा चुनाव के बाद कांग्रेस के चंद्रभानु गुप्ता प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे, लेकिन साल भर के भीतर उन्हें भारतीय क्रांति दल के चौधरी चरण सिंह के लिए अपनी गद्दी छोड़नी पड़ी थी। हालांकि चरण सिंह 7 महीने ही सीएम रह पाए थे। बहुमत खोने के बाद उन्होंने विधानसभा भंग कर देने की सिफारिश की थी, लेकिन राज्यपाल बी गोपाला रेड्डी ने उनकी सिफारिश नहीं मानी और इस्तीफा देने के लिए कहा। आखिरकार 17 दिन के राष्ट्रपति शासन के बाद Tribhuvan Narain Singh को संयुक्त विधायक दल के नेता के तौर पर 18 अक्टूबर 1970 को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलवाई गई थी। उन्हें भारतीय जनसंघ, स्वतंत्र पार्टी, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी और कांग्रेस का समर्थन प्राप्त था। उस समय सदन में उनके समर्थकों की संख्या 257 थी। Tribhuvan Narain Singh को चौधरी चरण सिंह का समर्थन प्राप्त था। तब Tribhuvan Narain Singh राज्यसभा के सांसद थे, यानी उत्तर प्रदेश विधानसभा के किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे। कहा जाता है कि टीएन सिंह हालांकि चरण सिंह के आदमी नहीं थे, लेकिन वो अकेले ऐसे नेता थे जिन्हें सीएम बनाए जाने पर चरण सिंह को कोई शिकायत भी नहीं थी।
यानी दिलचस्प बात तो ये है कि Tribhuvan Narain Singh के मुख्यमंत्री बनने की कहानी ये थी कि उन पर किसी के भी आदमी होने का टैग नहीं था, मतलब कि वो किसी के भी यस मैन नहीं थे। वहीं 3 अगस्त 1982 को त्रिभुवन जी ने दुनिया को हंसते हंसते अलविदा कह दिया। खैर, आपको हमारा ये एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम फिर हाजिर होंगे यूपी के एक और नए मुख्यमंत्री की नई कहानी के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।